Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम काफी सारे स्टेट्स की Counseling अपडेट के बारे में बात करेंगे। कौन-कौन से स्टेट की registration स्टार्ट हो गए, कौन-कौन से स्टेट की registration डेट एक्सटेंड हुई है और कौन-कौन से स्टेट का शेड्यूल आ चुका है। इसके साथ ही साथ हम AIIMS की प्रोस्पेक्ट आ चुका है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम AIIMS के प्रोस्पेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। आप सबको पता है AIIMS का जो admission है वो MCC द्वारा करवाया जाता है, लेकिन इसकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होती है वो एनटीए ने जो एप्लीकेशन फिल करवाया था उस समय रिक्वायरमेंट थी उससे अलग है। यानी कि अदर जो medical कॉलेजेज हैं उनकी रिक्वायरमेंट है 50% जनरल कैटेगरी के लिए aggregate marks physics, chemistry, biology subject में, लेकिन इनकी यहाँ अलग है। तो देख लेते हैं यहाँ पर इनकी क्या-क्या ये रिक्वायरमेंट है मार्क्स की। तो इसमें सबसे पहले देखते हैं हम इसकी, जैसे ही आप वेबसाइट ओपन करेंगे AIIMS exams dot A C dot in तो इस प्रकार का नोटिफिकेशन आएगा। इसमें प्रोस्पेक्ट दिया हुआ है, तो वो प्रोस्पेक्ट एक बार हम यहाँ देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें एज का दिया गया है कि 17 इयर्स कंप्लीट हो जानी चाहिए 31 दिसंबर 2024 को, और इसके बाद में कैंडिडेट का जन्म 31 दिसंबर 2007 को या इससे पहले हुआ होना चाहिए। तो ये तो है एज की कंडीशन AIIMS के अंदर। दूसरी, ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिर एडिशनल बायोलॉजी सब्जेक्ट वाले कैंडिडेट भी इसमें अलाउ हैं, तो इनसे पास हुआ होना चाहिए। इनमें जो एग्रीगेट मार्क्स हैं इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी या एडिशनल बायोलॉजी में, वो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए 60% होना चाहिए, एससी एसटी के लिए 50% होना चाहिए और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 45% होना चाहिए। एग्रीगेट का मतलब होता है English, physics, chemistry, biology, in total चारों का जो टोटल है वो होना चाहिए। इसमें अलग-अलग की आवश्यकता नहीं है, वो टोटल होना चाहिए। AIIMS की fees काफी कम है, 4228 रुपीज इसमें fees लगती है। हॉस्टल सिक्योरिटी वगैरह ये सारा सब कुछ इसमें आ जाता है। अब बात करें हम दूसरे स्टेट की, एमपी की। मध्य प्रदेश का भी शेड्यूल जारी हो चुका है। इसकी वेबसाइट dme.online.gov.in है। तो इसका ऑनलाइन registration है वो ट्वेल्थ अगस्त 24 से स्टार्ट है और ट्वेंटी अगस्त 24 तक रात 12 बजे तक है। तो इसका आप registration कर सकते हैं। वैकेंसी पब्लिश हो जाएगी फोर्टीन्थ अगस्त को और इसमें जो स्टेट मेरिट आएगी वो ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को आ जाएगी। चॉइस फिलिंग कर सकते हैं 22 से 26 तक और रिजल्ट 29 अगस्त को आ जाएगा। रिपोर्टिंग थर्टी फर्स्ट से लेकर फोर सितंबर तक होगी इसमें। तो ये शेड्यूल आ गया है मध्य प्रदेश स्टेट का। अब बात करेंगे पुडुचेरी स्टेट का। तो पुडुचेरी स्टेट के registration ऑलरेडी ऑनगोइंग है और इसमें इसकी जो वेबसाइट है W W W dot Puducherry dot in है। इसकी डेट एक्सटेंड कर दी गई है। ये 8 अगस्त 2024 शाम पाँच बजे तक है। तो जिन कैंडिडेट को पुडुचेरी में admission लेना है, यहाँ तीन private कॉलेज हैं और यहाँ admission ले सकते हैं, तो इसके लिए आप registration कर सकते हैं। एमपी का जो मैंने पहले बताया इसमें, उसमें एमपी एक सेमी क्लोज स्टेट है, यहाँ से second राउंड से दूसरे स्टेट को अलाउ किया जाता है कैंडिडेट को, लेकिन चांस नहीं रहता क्योंकि पहले एमपी स्टेट के कैंडिडेट को प्रायोरिटी दी जाती है और उसके बाद अदर स्टेट को। लेकिन दो तीन सालों में देखने के लिए आया है कि अभी तक दूसरे स्टेट कैंडिडेट का नंबर आता नहीं है यहाँ पर, क्योंकि एमपी स्टेट के कैंडिडेट के लिए ही यहाँ seat फुल रहती हैं। अब हम बात करें तेलंगाना स्टेट की, तो तेलंगाना स्टेट ने भी registration स्टार्ट कर दिए हैं। तेलंगाना स्टेट में दो तरह के registration होते हैं, एक होता है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के लिए यानी कि यहाँ की government कोटा के लिए, और एक होता है मैनेजमेंट कोटा के लिए। तो अभी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के लिए ही registration स्टार्ट हुए हैं, यानी government के लिए registration स्टार्ट हुए हैं। इसकी जो वेबसाइट है W W W dot K N R U H S dot Telangana dot G O V dot in है, इस पर आप इसका registration कर सकते हैं। जो government के डोमिसाइल यानी तेलंगाना के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं वो अभी registration कर सकते हैं। private के लिए कैंडिडेट मैनेजमेंट seat के लिए वो बाद में करेंगे, अभी उसका नोटिफिकेशन आया नहीं है। जो इसकी अवेलेबिलिटी ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन यानी कि 4 अगस्त से इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट 13 अगस्त 24 है। बाकी शेड्यूल इसका बाद में आएगा। अब बात करें कर्नाटका स्टेट की, तो कर्नाटका स्टेट का मैंने पहले वीडियो बना के भी बताया था, इसके registration स्टार्ट हैं। जिन कैंडिडेट ने registration नहीं किया है वो न्यू registration कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट 9 अगस्त 24 रात 12 बजे तक है कर्नाटक स्टेट के लिए। अब बात करेंगे हम केरला स्टेट के लिए, तो केरला स्टेट के registration ऑलरेडी क्लोज हो रखे हैं। जिन कैंडिडेट ने registration किया है उनका रिजल्ट सबमिशन का यहाँ डेट आ गया है, यानी कि उनके मार्क्स अपलोड करने हैं। मार्क्स अपलोड का मतलब आप इसमें रोल नंबर फिल करेंगे, एप्लीकेशन नंबर फिल करेंगे, डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे, उसके बाद में आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका पूरा डाटा आ जाएगा। आपका डाटा सही है तो उसको सबमिट करना है। तो ये रिजल्ट सबमिशन आपको जरूर करना है। अगर ये नहीं करते हैं तो इसके लिए आगे की Counseling के लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। तो इसकी लास्ट डेट 11 अगस्त रात 12 बजे तक है, तो ये आपने जरूर करना है अगर केरला स्टेट में application form फिल कर रखा है। मैं आपको बता दूं कि केरला के दोबारा से registration स्टार्ट होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है यहाँ पर। अब बात करेंगे गुजरात स्टेट की, तो गुजरात स्टेट ने भी अपने ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट कर दिए हैं। इसकी वेबसाइट W W W dot M E D A D M Gujarat dot O R G है। इसकी वेबसाइट पर आप registration कर सकते हैं। गुजरात भी एक क्लोज स्टेट है, तो यहाँ जो registration इनकी डेट है वो 3 अगस्त 24 है। पहले यहाँ आपको पिन परचेज करने होते हैं, वो वेबसाइट से परचेज हो जाते हैं, उसके बाद registration करना होता है। यहाँ ऑफलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है हेल्पलाइन पर, वो 5 अगस्त से 14 अगस्त 24 तक है। तो गुजरात स्टेट के जो डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, जिन्होंने गुजरात से टेंथ इलेवन ट्वेल्थ कर रखी है, वो इसके लिए एलिजिबल हैं, चाहे यहाँ का government कोटा हो चाहे मैनेजमेंट कोटा हो। एनआरआई कोटा के लिए अदर स्टेट कैंडिडेट भी admission ले सकते हैं। यहाँ पर ऑनलाइन पिन परचेज करने की जो अमाउंट है वो 11,000 है।
इलेवन थाउज़ेंड ये अमाउंट है, जिसमें वन थाउज़ेंड नॉन रिफंडेबल है, टेन थाउज़ेंड रिफंडेबल अमाउंट है, यानी कि सिक्योरिटी डिपॉजिट है ये। तो इस प्रकार से गुजरात स्टेट का registration कर सकते हैं, जो गुजरात से जिन्होंने टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ पास कर रखी है, डोमिसाइल कैंडिडेट है वहाँ के। अब मैं अगर आपको Counseling के बारे में जानकारी लेनी है तो आप हमारी बुक ये डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state AYUSH, veterinary तीनों की बुक अवेलेबल है। इसमें सबसे पहले ये है कि 2024 के लिए चॉइस लिस्ट दे रखी है, आप अपने स्टेट के हिसाब से चॉइस फिल कर सकते हैं। इसमें round wise, category wise, college wise cut off दे रखी है, जिससे आप ये Idea लगा सकते हैं कि पिछले साल आपको कौन सी रैंक पे कौन सा कॉलेज मिला था, तो वहां से आपको एक Idea मिल जाएगा। बॉन्ड वगैरह के बारे में, registration के बारे में, और ये एक फ्लो चार्ट से प्रोसेस को समझाया गया है। ऐसे ही स्टेट की बुक में सारी फैसिलिटी अवेलेबल है, हर एक स्टेट के बारे में समझाया गया है, और ऐसे ही ayush और वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। तो ये जानकारी थी अदर स्टेट की, सभी स्टेट के अपडेट अभी तक क्या है उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। बाकी अपडेट्स के बारे में आपसे समय समय पर फिर मुलाकात होती रहेंगी, तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।